नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं काली मिर्च का प्रयोग। काली मिर्च विशेष तौर पर शनि देव से संबंध रखता है। कई ऐसी परेशानियां होती हैं जो आपका पीछा ही नहीं छोड़ती हैं। आप दिन प्रतिदिन उन परेशानियों से घिरे चले जाते हैं। कई ऐसे दोष होते हैं जो शनिवार के दिन आपको परेशान करते हैं। आपको ऐसा लगता है कि शनिदेव की कृपा आप पर नहीं है, तो आप एक छोटा सा उपाय कर सकते हैं। पूरे शनिवार के दिन कभी भी आप यह उपाय कर सकते हैं। आपको सिर्फ एक छोटा सा काला कलर का कपड़ा लेना है। आपको उस काले रंग के कपड़े पर एक मुट्ठी या फिर आपकी जितनी इच्छा है उतने आप काली मिर्च के दाने रख दीजिए। काली मिर्च के दाने साफ़ सुथरे होने चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। टूटे फूटे या फिर कटे फटे ना हो, इस बात का भी ध्यान रखें। आप कुछ दाने आप उसमें काले कपड़े में रख दीजिए। रुमाल जितना इतना बड़ा कपड़ा होना चाहिए, उसमें आप दो सिक्के रख दीजिए। एक रुपये दो रुपये आपकी मर्ज़ी है, लेकिन दो सिक्के आप ज़रूर रखिए और उसकी एक पोटली बना लीजिए। पोटली मतलब कि इस तरीके से गठरी बना लीजिए। इसे बांधिए और इसे आप पीपल के नीचे रख दें या फिर आप शनि मंदिर में जाकर शनि भगवान के चरणों में अर्पित करके आएँ। यह काम आपको शनिवार की शाम को यानी अंधेरा होते समय करना है। अंधेरा हो जाए उसके बाद यह कार्य करना है। यकीन मानिए, यदि शनि देव की कृपा आप पर नहीं है तो वो आपके ऊपर बनने लगेगी। अगर आपके जीवन में कोई कहीं परेशानी आ रही है वह समाप्त हो जाएगी। अगर आपको ऐसा नहीं भी लगता है कि शनि देव हमारे पर कृपा नहीं कर रहे हैं या शनि का ऐसा वहम नहीं लग रहा है, तो भी आप यह उपाय कर सकते हैं। हो सकता है आपकी और आने वाली पीड़ाएं और जो जीवन में चल रही छोटी मोटी पीड़ाएं वो भी समाप्त हो जाएं। तो यह उपाय ज़रूर करें। दूसरा उपाय हम आपको बताते हैं। होता क्या है, जाने अनजाने में आपके बहुत सारे विरोधी शत्रु हो जाते हैं। आपको खुद को पता नहीं चलता है कि हमने इनके साथ क्या साजिश की है, ऐसा क्या किया है जो हमारे साथ ये ऐसी साजिश रच रहे हैं। आप ऐसे विरोधियों से बचना चाहते हैं, ऐसे विरोधियों को अपने पीछा छुड़ाना चाहते हैं, तो यह उपाय ज़रूर अपनाएं। बहुत बार ऐसा होता है पड़ोसी जलते हैं, कोई किसी से बिना मतलब के जलन ईर्ष्या करने लगता है। बेमतलब आज के ज़माने में ऐसी परिस्थिति हो गई है कि आज हर किसी से कोई ना कोई जलता है। तो इसके लिए आपको एक छोटा सा उपाय करना है। ऐसी स्थिति कई बार आती है, आप ऑफिस में भी देख लें, व्यापार में भी देख लें, कहीं भी हर जगह स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों के साथ भी ईर्ष्या मतभेद होता रहता है, कंपटीशन चल रहा है। तो इस दौर के चलते आप छोटा सा एक उपाय करें। आपको अपने सीधे हाथ में काली मिर्च के कुछ दाने लेने हैं। आप अपनी इच्छा के अनुसार काले मिर्च के दाने ले सकते हैं। उसे अपने घर के हर सदस्य के ऊपर से तीन तीन बार उतारना है, यानी वारना है। जैसे नज़र उतारते हैं उस तरीके से आपको काली मिर्च के दाने उतारना है। तीन तीन बार हर एक सदस्य के ऊपर से आप उसे उतारें। अब आपको मुट्ठी बंधी बनाई लेकर जाना है और अपने घर से दक्षिण दिशा की ओर उसे आप फेंक दें। फेंक दें, आप अपने घर के छत पे जाकर भी फेंक सकते हैं या फिर घर से बाहर निकल कर भी फेंक सकते हैं। बस याद रहे कि आप घर से ज़्यादा दूर ना जाएं। आप अब यह उपाय अपने घर में रहकर ही करें। घर से बाहर यानी दरवाजे के बाहर तो निकल सकते हैं, लेकिन गली से बाहर ना जाएं। अपने घर के आसपास ही रहें और आसपास ही रहकर ही दक्षिण दिशा की ओर उस काली मिर्च को फेंक दें। और जब फेंकने जाएं, बिना किसी से बातचीत किए, बिना पीछे मुड़े आपको घर लौट आना है। छत पे जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, आप बस मुड़ के ना देखें। यह उपाय करने से आपके विरोधी भी आपके दोस्त बन जाएंगे। और कभी-कभी ऐसा होता है कि घर में बहुत सी बेमतलब की परेशानियां आ जाती हैं। इन सब परेशानियों के यही छोटे-छोटे उपाय हैं जो हम आपको अपने द्वारा बता रहे हैं अपने चैनल के द्वारा। कई लोगों को इनसे फ़ायदा भी हुआ है और कई लोग, आप हमारे कमेंट बॉक्स में देखिएगा, कई लोग हमसे उपाय पूछते हैं, हम उन्हें बताते भी हैं, अलग से भी कमेंट करके बताते हैं, उन्हें पसंद आते हैं, उनके जीवन में कुछ अच्छा ही हो रहा होगा तभी वे हमसे बार-बार कुछ सवाल पूछते हैं और उनके उपाय हम बताते हैं। आप भी हमारे चैनल से जुड़ें और अधिक से अधिक लोगों को जोड़ें ताकि उन्हें भी ऐसे छोटे-छोटे उपाय करके अपने जीवन को सुधारने का मौका मिले और अपने जीवन में आ रही परेशानियों को दूर कर सकें। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बगल में बेल आइकन का प्रेस कर दीजिएगा और ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा ताकि हम जब भी कोई नया उपाय डालें आप तक सबसे पहले पहुँचे। और आपके जीवन में कोई भी ऐसी परेशानी चल रही है तो हमारे चैनल पर बहुत सी चीज़ों के उपाय डले हुए हैं, हो सकता है उन उपायों में से आपका कोई समाधान निकल सके। आप उन वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तभ्यम, जय शनिदेव।